हेलो अल एंड वेलकम टो डिकॉग्णिशन आई एस प्लम्स लॉगडाउन सीरीज में हम लोग देख रहते हिस्ट्री और इस हिस्ट्री में बेसिकली अभी चल रही है हमारी एंशियन हिस्ट्री डिस्में लास्ट लास्ट में हम लोगों ने मौर्यन एज की बारे में हम लोगों ने किया हुआ था इस मौर्यन डिसकुशन में थोड़ी सी चीज़ें हम लोगों बात करेंगे और बेसिकली आज का टॉपिक जो होने वाला है वो होगा इंडो ग्रीप को ले करके देखेंगे आखिर में कि इंडो ग्रीप क्या चीज़ है इंडिया में आफ्टर आफर शुरू करते हैं लेट अस स्टाट लेट अस कंप्लीट एं लेटर स्ट्राक बिफोर दैट इस और आवर कॉंटैक डिए और इस आफर कोर्से जान यूट्यूब थे अपर हम लोग बिसीकली आशोका के बारे में देख रहे थे और शोका के बारे में आफ्टर अफर विदिन फाइफ डिकेड देट अफर इस डिस इंटिग्रेशन फर वन्स माइटी इंपायर एट इट जैनित यहां पर सबसे ज्यादा जो इंपोर्टन्ट रीजन फॉर डिकलाइन है वो यह है यहां का पॉलिटिकल सिस्टम यहां की जो पॉलिटिकल सिस्टम हुआ करती थ ऐसा कि हम लोगों ने लास्ट लास में ही देखा था हाला कि इसको रॉमिनाद थापर ने भी इसी को क्रोटिसाइज किया है कि सेंट्रलाइजड सिस्टम होने की वज़े से जो बाद के रूलर होते हैं वो इतना अच्छे से इंपायर समभाल नहीं पाते हैं जिसके कारण से जो पेरिफेरी के स्टेट्स हैं वो अपने आपको इनडिपेंडेंट गोशित करना शुरू कर देते हैं इसके साथ ही जो एक्स्ट、र्नल वर्ड में बाहर में जितने भी ग्रीक्स हैं या फिर जितने भी सीथियंस हैं या पार्थियंस हैं वो लोग भी स्ट्रॉंग होते आ रहे थे लेकिन कही न कहीं उनको ये जो मगद डैनस्टी है या फिर कहा लिजे जो मौरियन डैनस्टी है उसका एक थ्रेट था और वो थ्रेट इसी वज़े से था क्योंकि अशोग जैसे एंपरर यहां पर हो रखे थे तो जैसे ये अशोग का डिकलाइन होता है लेटर मौ अशोग के टाइम पर अशोग की जो पूरी की पूरी टरिटरी थी वो मौडरन दे केरल और तमिलनाडू को अगर छोड़ दिया जाए तो सारा का सारा अंपायर फ्रमधा तक्षिला से लेकर के आप बॉटम में खरनाटक तक देख सकते हैं कि पूरा इलाका अशोग का ही जो वेस्टरन पार्ट थी वहाँ पर एक अलग से एक राजा था जो की बेसिकली जो है मौरियन अंपायर के दौरान में ही सामन्त या कैलीजे कमांडर हुआ करता था वो शूंग डाइनस्टी को स्टाबलिश करता है तो इनफेट कलहन राश्त तरंगडी इनकी एक कैलीजे की जो होता है वो रचना है और इस कलहन में इस बुक में इस रचना में कलहन ने लिखा हुआ है कि बाकी चीजों के बारे में after the death of Ashoka the Kashmir's history says क्या कहती है इसके बारे में बताया इनफेक्ट कश्मीर में एक निया नगर भी बसाए गया था अशोक के द्वारा जिसका नाम था क्या श्री नगर ठीक है तो after his death इनका जो संथा जालूक ruled over Kashmir as independent ruler in fact इस जालूक के बाद जो बाकी इसके बाद जो empire आते है या कह लिजए इसके बाद जो ruler आते है उनका नाम रहता है शाली शूक मौरियर तो इसका नेम था शाली शूक मौरियर हाला कि देखिए याद रखने की जरूरत नहीं है just एक information रखिए कि ये एक last ruler था जो क basically North India की territory में rule किया हुआ था काफी weak था और कह लिजे कि जो होता है बहुत यल्दी इसका decline हो जाएगा तो इस तरीके से partition हुआ और North West के इलाके से चुकी एक अमजोर हो चुका था इसलिए foreign invasions होना शुरू हो गया थे foreign attack होना शुरू हो गया थे अब एक जो मैंने बोला कि centralized system इनके लिए वही नुकसान देया था तो रोमिना था पर नहीं बोला है कि highly centralized administration under Moria became a problem with the later Morians who were not as efficient administrators at that they are of predecessors तो जितने भी पुराने लोग थे वो उतना ज़्यादा strongly नय वाले नहीं हो पाए तो powerful king जैसे की चंदरगुप्त मौरिय अशोग था ये अच्छा खासा administration सम्हाल भी लेता था और साथ ही साथ में empire के disintegration होने से बचा करके रखा हुआ था लेकिन बाद वाले नहीं कर पाए जैसी क्या है कि अगर देखेंगे इस रिजियन में तो एक तो इलाका हो गया जो पाटली पुत्र का था इस पाटली पुत्र के सहारे ये बेसिकली eastern territory को ये देख सकता था तो मतलब आप कह सकता है कि modern day जो यूपी है बिहार है जारखंड है और जो north eastern territory या सम वगर है हो गया इस इलाके को पाटली पुत्र के मतलब सहारे देखा जा सकता था दूसरा इलाका था जो उज्जैन का इलाका था उज्जैन या अवंती भोल सकते हैं आप इसे तो यहाँ पर ये इलाका राजस्थान गुजरात और south इंडिया मतलब की करनाटक जिसको कुंतल बोला याता थ वहां तक ये control कर लेता था और top पे था तक्षिला तो ये basically तीन एरियास थे उज्जैन तक्षिला और पाटली पुत्र जिसके सहारे पूरी territory को देखा जाता था लेकिन again centralized the system पाटली पुत्र में ही रहता था और ये चार ओर से कह लिजे कि जो होता है गवर्नर के माध्यम से control कर रहा होता था लेकिन अगर मालीजी की जो emperor है वही week हो गया तो इसका जो governor होगा वो भी तो अपने ambitions रखेगा कि हमें भी तो कभी राज्यविशे करवाने का मौका मिले हमें तो कभी coronation का मौका मिले तो इस वज़े से ये लोग फिर बगावत करना शुरू कर दिये ये ल इंस्ट हो जाएगा और ultimately राजा को मार करके खुद ही राजा बन जाएगा in fact हम लोग आगी के history में यही सब कुछ देखेंगे कि पहले अपने पिता को मार करके चैसे हर्यक डैनस्टी में क्या हो रहा था कि अपने father को मार रहे थे और फिर राजा बन जा रहे थे लेकिन अब linear lineage वाला system चल चुका था, linear system का मतलब कि जो राजा का बेटा ही राजा बनेगा वाला scene हो गया था, clear हो गया the awakening of the central administration coupled with the large distance to communicate also led to rise of independent kingdom जैसा कि मैंने अभी बोला कि अगर weak ruler होगा तो एक communication gap हो जाएगा जिसके कारण से जो periphery के states हैं या जो periphery के areas हैं वो अपने आपको स्वतंतर घोशित करना, independent declare करना शुरू कर देते थे इसके बाद से अशोका के बाद जो weak monarch है थे, उनके कारण से administration जो है वो खतम हो गया the successors of the Ashoka were weak kings and who could not carry the burden of the huge empire that was beckered to them after Ashoka, only six kings could rule over the kingdom for mere 52 years जैसे कि मुगल हम लोग डानस्टी देखेंगे तो वहाँ पर भी यही हुआ था कि लगतार one by one करके सारे के सारे जो भी kings आ रहे थे, जो भी मुगल्स आ रहे थे, रूलर्स आ रहे थे, वो फटाफट चलते आ रहे थे तो और अंग्जेब के टाइम तक ही केवल और केवल मुगल डानस्टी अपने कह लिए top positions में था, उसके बाद से decline हो गया था similarly, Mauryan डानस्टी में भी वही सारा केज देखने को मिला कि अशोक के बाद जितने भी kings हो रहे हैं जैसे देख सकते हैं कि 6 राजा हो रहे हैं और ये 6 केवल और केवल 50 साल तक ही राज कर पा रहे हैं लेकिन personal ambition ये केवल और केवल reason नहीं होता है इसके पीछे reason ये था कि जो पुशमित्र शुंग था ये commander अशोक के time से ही था ये देख रहा था कि यार जो पुशमित्र शुंग एक्चुली ब्रामर था तो ये देख रहा था कि जो ब्रामिनिजम है ये खतम किये जा रहे हैं और जो बुद्दिजम है उसको काफी ज़्यादा बढ़ हावा मिल रहा है इसके लिए rock addicts बनवाए जा रहे हैं inscriptions करवाए जा रहे हैं pillars बनवाए जा रहे हैं इस्तूप बनवाए जा रहे हैं तो ये देख रहा था कि लगातार कि हमारा जो basically धर्म है उसका तो कोई promotion ही नहीं हो रहा है उसका कोई propagation ही नहीं हो रहा है तो as part of result इसने अशोक के जो भी last dollar था व्रिहद्रत उसको मार करके शुंग डानस्टी में basically इसने ब्रामेनिजम को वापस से revive किया कैसे revive किया अशोक ने बनावाया था 84,000 सबको ख़तम करवा दिया था सबको तोड़वा दिया था तो बगए हम झोडिटेल के बारे में बात करेंगे जब शूग डानस्टी के बारे में बात करेंगे अब देखे कुछ बात कर लेते हैं हम लोग आर्ट अन कल्चर से रिलेटेड एक तो रॉक एडिक्स के बारे में हम लोगों ने बात कर ही लिया था क्या स्टोरी थी कि मास्क पहन कर गुरजर नेता भाब ब्रो उल गया था कि नहीं तो इस तरीके से बेसिकली एक छोटी सी स्टोरी फॉर्म करके मैं आप लोगों बताया था साथ ही साथ मैंने यहाँ पर बिताया था 3 प्लस 4 का सिस्टम जहाँ पर 3 जो है वो अवेर कर रहा था और 4 जो है वो एड्मिनिस्ट्रेशन बता रहा था इसके अलाबा 14 यहाँ पर रॉक एडिट्स जो हता है 7 नहीं 14 थे और 14 में मैंने आप लोगों को पूरी एक स्टोरी बताया थी कि एनिमल डॉक्टर 24 इंटो 7 अवेलेबल रहता है घुमता घामता है व्लॉगिंग करता है और साथ ही साथ साथ 7 मेजर रॉक 7 जो है वो पिलर्स थे बेसिकली पिलर्स थे और यहाँ पर भी अगें 3 प्लस 4 वाली कहानी जो मैंने यहाँ पर बताई हुई है वही यहाँ पर थी अच्छली तो यह थी जो रॉक पिलर्स से रिलेटेड था अब हम लोगों देख लेते हैं इस से रिलेडेड के लिए जो जगए होती थी वो यही रहती थी तो यहाँ पर भी कई सारे विहार से बनवाए गया थे और यह विहार बिसिकली केव के फॉर्मेट में थे यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट केव हैं आपके लिए जो जानना है एक है बराबर केव बराबर अदूसरी है नागा तो यहाँ पर जो आप लोग फोटो देख रहे हैं ये बेसिकली बराबर केव का ही एक structure है बराबर केव का ही एक फोटोग्राफ है देखने पर आपको कुछ खास नहीं लगेगा लेकिन अभी खास लगेगा अब आपको देखने में समझ में आ रहा होगा कि बेसिकली ये एक रॉक है ये एक रॉक है जिसको कट करके अंदर से बनाया गया है इसके अगर architecture को दिखाओ तो ये देखिए इस तरीके के खुछ अर्गेटेक्च चेर है जहाँ पर ये पूरा कापूरा एक बड़ा सा रॉक है और उसको अंदर से कट करके खोखला बना दिया गया है इसको hollow system में अंदर जा करके लोग रहते थे, बाकी ventilation का भी system हो रखा था ताकि लोग जो है, अच्छा खासा जो भी air है वो जाते रहे आते रहे तो इस तरीके की ये, जो system मनाई गए इसका नाम था, बराबर cave, इस बराबर cave में दो important caves है, मतलब इसमें भी दो important cave है, एक है जिसका नाम है सुदामा, this is सुदामा cave, और दूसरी cave का नाम है कर्ण चौपार, this is कर्ण चौपार दोनों का नाम याद रखिएगा, important है exam में questions पूछे आते हैं ये दोनों के दोनों जो है basically आजीवी का sect के लोगों को दे दिया गया था, तो this is आजीवी का sect ठीक है, आजीवी का sect के लोगों को दे दिया गया था, इसके अलाबा एक और cave थी, जिसका नाम था नागारजुनी cave और देख सकते हैं photograph, ये दोनों जो cave हैं, वो बिहार में हैं ये धियान में रखिएगा, कई बार ये लोगों के mind से skip कर जाता है, केवल और केवल जो है, cave के बारे में पढ़ लेते हैं location नहीं पढ़ते हैं, location भी देखिए ये जो है, वो बिहार में है नागारजुनी cave जो है ये बनाया गया था अशोक के लड़के, अशोक का जो sun था, उसका नाम था दशरत तो दशरत के द्वारा बनवाया गया था ये, और यहां पर again तीन पार्ट है, cave के तीन पार्ट है, तीन नाम रखे गए है एक है, जो है गोपी गोपी नाम है, दूसरे का नाम है लो मर्शी, लो मर्शी भी एक रिशी हुआ करते थे, लो मर्शी ठीक है, लो मर्शी ऐसे चाहिए यहाँ पर, तो लो मर्शी हो गया और तीसरी थी वर्डिका, दिस इस वर्ड निका, ठीक है, वर्डिका तो यह बिसिकली तीन इंपॉर्टेंट केव, जो आपको ध्यान में रखना है इसके अलावा शोक ने एक विश्व जोपड़ी केव भी बनवाया हुआ था लेकिन यही दोनों इंपॉर्टेंट है हमारे लिए फिलहाल के लिए आगे अगर देखा रहा तो कुछ इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे आजा था था इंडिपेंडेंटली हलाकि यहां पर नॉर्थ में एक मौरियन किंग भी हुआ करता था उस समय जिसका नाम क्या था बताया था मैंने अभी शालिशूख मौर तो यह बेसिकली वहां पर रूल कर रहा हो था था लेकिन अगेन वह वीग वह था था इसके अलावा क जो गांधार तक्षिला के पास था वो भी अगेन सेंटर प्लेस से दूर था इसलिए वीर सेन ने वहाँ पर इंडिपेंडेंट रूलिंग करना शुरू कर दी कश्मीर अगेन इंडिपेंडेंट हो गया जालू का यहाँ पर कह लीजे कि जो होता है वो रूल करना शुरू कर दिये कलिंग इसी तरीके से अगेन फ्री हो गया कलिंग पे अपना अलग अधिकार हो गया था तो इस तरीके से हर एक जो एरिया है वो अलग अलग तूट गया और तूट जाने के कारण से अगेन वही internal revoke और internal revoke के कारण से पुश्यमित्र शुंग भी जो है वो अटैक कर देता अटैक करने के बाद अलिटीमेटली जो है पूराका पूरा जो एमपायर है उसमें शुंग करके मार दिया था और इसको लिखा गया था बान भट के द्वारा कौन सी चीज हर्ष चरित तो हर्ष चरित बेशिकली हलाकि हर्ष वर्धन के लिखी गई है बट यहां पर शुंग के बारे में भी लिखा गया है कि किस तरीके से शुंग ने अटाइक करके व्रेद्रत को मार क के अल्टीमेटली शुंग डाइनस्टी अस्टाबलिश की इस शुंग डाइनस्टी यह जो कांड हो रहा था वो तो इंडिया में हो रहा था लेकिन बाहर क्या हो रहा था बाहर में कोई भी foreign invasions इंडिया में नहीं हो पाया था, उसके पीछे reason यही था कि यहां के लोग डरे हुए थे, बट after death of Ashoka, kingdom जब दो पार्ट में तूट गया, तो यहां पर एक Greek ruler था, जिसका नाम था Antiochus, वो attack किया, लेकिन attack हाना कि unsuccessful रहा, क्यों? क्योंकि सीजी सी बात है, empire तो अभी भी strong था, लेकिन अब attack continuous हो गया, और इस continuous attack के कारण से, जो northern territory of India थी, वो अब चली गई थी foreign rulers के कबजे में, तो यह चीज बेसिकली आ जाएगी, ठीक है, but in time, foreign tribe attacked and established in their kingdom, और Indian soil, और इस तरीके से Indo-Greek culture, या शक culture, या सीथियन culture भी इसको बोला आता है, और कुशन culture, बेसिकली तीन लोग आ जाएगे, तो हमे सबसे पहले अगर देखें, तो सबसे पहले आये थे लोग, bacteria के लोग आये थे, bacteria के बाद, जब आगे आया था, तो फिर शकाज या क्या सकते हैं कि Greeks आये थे, Greeks या फिर bacteria actually कई बार एक ही ले लिया आया था है, लेकिन ठीक है, अगर आप bacteria में, अगर सेलिकस निकेटर को समझ अगरे को समझेंगे, तो अलग कर सकते हैं इसे, अभी हम लोग देखेंगे भी क्या बाते मैं कर रहा हूँ, इसके बाद से Greek के बाद, फिर सीथियन्स आये थे, सीथियन्स या इन्ही को बोलते हैं हम लोग शक, तो इस इस सकाज, और उसके बाद से ultimately जो होता है, पार्थिय के बाद कुशन्स आये थे, तो हम लोग वन बाई वन करके इन सब लोगों को डिसकस करेंगे, फिलहाल हम लोग डिसकस करेंगे अभी, बैक्टरियन्स या फिर जो ग्रीक वाले थे, तो यह बिसिकली पूरा का पूरा अगर इंडिया अंपायर देखा जा तो यहाँ पर था कलिंग, अक कलिंग जो है वो इंडिपेंडेंट हो गया है, कलिंग जो है वो इंडिपेंडेंट हो गया है, इस इंडिपेंडेंट कलिंग किंगडम में बहुत सारे छोटे छोटे डाइनस्टी आये बाद में, जैसे एक आई थी जो पाल डाइनस्टी थी, सेन डाइनस्टी थी हाला कि ये लोग जो होता है वो वेस्ट बेंगॉल वगरे सब को capture करके अपना एक kingdom मना करके रखे हुए थी इन लोगों के बारे में हम लोग discussion करेंगे कुछ दिनों बात ठीक है अभी हम लोग जो main important discussion है वो पहले करेंगे अब हुआ क्या कि ये जो पूरा का पूरा empire था मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो कश्मीर का region था ये भी independent हो गया था ये independent हो गया इसके अलावा यहां जो गांधार का region था ये भी independent हो गया और प्लस बाहर के लोग attack करना शुरू कर दिये थे तो बाहर का जो Greek attack हुआ उस Greek attack के कारण से जो north की territory थी वो basically पूरे की पूरी दूसरे लोगों के द्वारा कबजा कर लिया गया तो ये जो basically यहां तक का इलाका था ये foreign invasion के foreign invader के कबजे में चला गया जिसमें आप देख सकते हैं कि पांचाल हो गया मत्से गुजरात का ये वाला जो इलाका है वो हो गया अवंती का भी कुछ पार्ट चला जाता है बढ़ पूरी पार्ट नहीं जाती है और यहां जो बचा हुआ है मतलब इस पार्ट में ये जो पार्ट तो इस वजए शें शोंग ने क्या किया कि अपनी जो capital है जो पहले पाटली पुत्र थी उस पाटली पुत्र को transfer करके विदेह लेकर किया है तो this is the विदेह विदेह या कहली जे विदिशा लेकर किया है विदिशा विदिशा इन मद्धप्रदेश तो मद्धप्रदेश में जो शूंग के जितने भी art and culture या जो भी कुछ related हो का कहा मिलेगा हमें सब कुछ मिलेगा मद्धप्रदेश में तो इसलिए देख सकते हैं कि राजधानी भी क्यों इन्होंने transfer की है तो यह basically शूंगर डाइनस्टी के बारे में हम लोग देखेंगे लेकिन हम लोग next class में देखेंगे अभी हम लोग शूंग केम टू पावर in about 185 BC after that शूंग के बाद में फिर कणव आये थे कणव में भी 4-5 रूलर है जो important है देखेंगे हम लोग क्या है और उसके बाद से 7 वहन आये थे और 7 वहन के लिए मैंने आप लोगों को एक movie suggest की थी गौतमी पुत्र शटकरनी उसको आप लोग देखें होंगे तो काफी एक realistic idea लगा होगा देखी कई बार जो है movie picture जो होती है वो हमें जादा अच्छे से समझा पाती है as compared to the जो books है या literature है तो इसलिए हम भी लोग थोड़ा सा भी interesting काम करने वाले हैं अपने इस वीडियो में भी देखेंगे कुछ नए characters आएंगे उसको भी हम लोग देखेंगे क्या चीज़ है फिलाल आप लोग ये समझेए कि पहले शूंग आया है शूंग के बाद कणव आया है कणव के बाद फिर साथ माहन आया और साथ माहन ये काफी ज़्यादा powerful rulers थे और powerful कितना थे आप लोगों ने movie में दो देखी लिया तो ये originally जो है वो डेकन की थे तो North West India अब attack कर दिया गया था शकास के द्वारा या फिर Greek के द्वारा और Central Asia तक ये पूरे के पूरे लोग आना शुरू हो गया थे ना इंडो ग्रीक और ग्रीको इंडियन kingdom has established around 180 BC when Grieko Bactrian king Demetrius ये invade कर दिया था इंडिया अब ज़रा Demetrius का नाम याद रखियेगा क्योंकि हम लोग अब Demetrius के पापा लोगों के बारे में दादा लोगों के बारे में बात करने जा रहे हैं तो after Alexander अब ज़रा हम लोग चलते एकदम पहले से कबसे सिकंदर के टाइम से तो हम लोग किस टाइम पे आ गए हैं चंद्रगुप्त मौरे के टाइम पे आ गए हैं तो चंद्रकुप्त मौरे के दौरान में ही अलेक्जेंडर ने इन्वेड किया था वेस्टरन पार्ट से आफ दे सौथ कंटिनेंट से और हम लोग देखा था अलग अलग तरीके से ये लोग जो है वो लड़ाई बड़ाई लड़े थे और फिर एल्टिमेटली वापस जा रह देख होने के बाद मैंने बताया था इसके जो कमांडर्स थे कौन कौन थे कमांडर से लुकस निकेटर हो गया इसी तरीके से एनाक्जिमेंडर हो गया एनाक्जिमेंडर के बाद निर्याकस हो गया तो ये विसिकली तीन कमांडर्स थे जो आपस में टरिटरी के लिए या फ तरीके से जो multiple commanders थे, सब को निप्टा करके दो commander बचे, Silucus Nicator और Anaximander, ये दोनों आपस में जो war लड़े, अब इन दोनों के बीच में war हो जाएगा, war होता है तो उसका नाम रहता है Infis War, war of Infis, actually Infis River रहती है, उसी की किनारे पे लड़ा जाता है, तो Infis River या Infis War बोल सकते हैं, As part of this war, Silucus Nicator जीत ही आता है, और इस तरीके से ये Siluid Empire establish करता है, इस Empire के साथ साथ दो और treaty भी धियान रखिएगा, एक है Babylonian Treaty, और साथ ही साथ में Trip Randis की Treaty, Trip Randis Treaty, तो ये तीन बेसिकली ट्रीटी थी, लेकिन इन ट्रीटी के बाद Ultimately, Siluid Empire बन जाता है, Silucus Nicator इसका राजा रहता, establish कर देता है, clear हो गया, अच्छाए एक सेकंड इसको clear कर दूँ मैं, इन Silucus Conflict with the Mighty Chandragupta Empire, अब क्या हुआ, कि Silucus Nicator वही इसको फिर से अपना होता है, कि भई अंदर चंद्रुप्त मौरे आ चुका है, चंद्रुप्त मौरे के साथ में दोनों के बीच में वार होता है, चंद्रुप्त मौरे हरा देता है, हराने के बाद Ultimately क्या होता है, कि Silucus जितने भी territory को जीता रहता है, इंडिया के neighboring districts में या neighboring areas में सारा का सारा चंद्रुप्त मौरे को दे देता है, साथ ही साथ अपनी जो daughter रहती है, उसको भी शादी करवा देता है, हेलेना की शादी करवा देता है, चंद्रुप्त मौरे के साथ जो इस तरीके से चंद्रुप्त मौरे जो है जीत ही आता है और आसपास के territory को भी वो include कर लेता है including the Hindu Kush जो कि present day में जो है अफगानिस्तान और बलिचुस्तान का area भी include हो गया है after this Megasthanis भी आता है और Megasthanis जिसके बारे में हम लोग ने बात किया ही था कि ये जो है कई सारे चीजों के बारे में अपने हिंडिका में लिखा रहता है ठीक है अच्छा चंद्रुप्त मौरे के बाद हम लोग ने देखा था कि बिंदू सार इस इस बिंदू सार जो है इसाथ फिलोसफर मांगा रहता है तो फिलोसफर के नाम पे जो ग्रीक के लोग है वो भेशता है किसको डिमेकस को भेशता है और साथ इसाथ में एजिप्ट वाला भी भेशता है जिसका नाम रहता है डाइनोशियस तो ये डाइनोशियस और डिमेकेस यह दो लोग बिद्नुसार के टाइम पर as a philosopher आते हैं और बाकी इनके बारे में जो भी लिखना होता है वो लिखे रहते हैं तो Greek population lived in the northwest part of the Mauryan Empire as evident from Ashoka's Edict Maurya also had department to take care of foreigners like Yavan Yavan कहीं पर भी आप नाम देखेंगे तो उसका मतलब होता है Greek जिसे हिंदी में यवनों के बारे में बताया जाता है this is like Yavan ठीक है ये basically Greek ही होते है और ये noun ने इसलिए ऐसे लिख दिया आता है and the Persian Persian का मतलब तो आप समझी रहे हैं जो आज की डेट में Iranian हो रखा है वही Persian है in the ancient Indian sources Greek were also called as Yavans और ये Sanskrit में बोला आता था और पाली language में योणीज बोला आता था ठीक है Greek rule में अगर आगे और बात किया जाए तो यहाँ पर Greek rule जो है basically Hellenistic rules बोला आता था मतलब कि यहाँ जो king होते थे उनको Hellenistic बोला आता था in the Northwestern North India और ये 2nd century BC से आगे मतलब 1st century AD तक यह चला था यहाँ पर king started when the Greekobacterian king Demetrius अभी हम लोग ने बात किया था Demetrius मने बोला था नाम याद रखिएगा तो Demetrius यूथी Demas का sun रहता है यूथी Demas का बेटा रहता है जो की India invade किया रहता है he conquered Southern Afghanistan and parts of Punjab और यहाँ पर Punjab का इलाके का नाम लगता है सियाल और इसी का नाम बाद में सियाल कोट पढ़ जाता है अब ज़रा देखते हैं यह जो Demetrius है इसका past देखना शुरू करते हैं और इस past में हम लोग आते हैं और start करते हैं there is so much written here आप लोग पढ़ दीजेगा क्या चीज़ है हम लोग ज़रा चलते हैं और अपने इनके past के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं ज़रा तो सबसे पहले हम लोग ने बात किया हुआ है Silicus Nikator के बारे में और मैंने यहाँ पर बताया हुआ है कि Silicus Nikator किस तरीके से वार बगरे लड़ता है और इंपस बगरे के बारे में ultimately जो हता है इस पूरे इलाके पर किस पूरे इलाके पर जितना भी अलेक्जेंडर का इलाका रहता है like क्या क्या bacteria हो गया bacteria के अलावा और कौन से इलाका है अफगानिस्तान वाला जो इलाका है जिसको parthians बोला आता है तो parthians इलाका हो गया साथी साथ में area का इलाका हो गया plus babylonia हो गया plus persia हो गया plus asia minor हो गया हाला कि asia minor ये पूरा का पूरा इनके हाथ में नहीं था लेकिन ये पूरा इलाका इनके हाथ में था इसके बाद से इसका लड़का रहता है इसका सुन रहता है जिसका नाम रहता है एंटियोकस वन इसका दूसरा नाम रहता है सेवियर इसको सेवियर टाइटल दिया रहता है ये एशिया माइनर को भी जीत करके कबजे में मिला लेता है इस Antiochus 1 के बाद दूसरा राजा आता है, मतब तीसरा राजा आया, Antiochus 2 अगीन, वो Antiochus 1 का बेटा रहता है, तो ये जो Antiochus 2 रहता है, ये थोड़ा सा कहलीजिए कम पोटेंशल वाला रहता है, जैसे कि कहलीजिए कि मौरेन टाइम पे भी आशोक के बाद वाले जितने भ लाकों में फिर अगेन वही Independence की आवाज बूजने लग गई, तो Independence की आवाज बूजनी शुरू हो गए, लेकिन ये भाज सब कम नहीं थे, ये कहते हैं तो अपने आपको की हम God हैं, और God बोला आता है Theos को, चीक है, तो Theos ये जो है अपने आपको बोला करता था, तो अगर ह Persia, Persia, यहाँ पर Babylonia हुआ करती थी और यहाँ पर यह जो है वह Asia Minor था, याद है कि नहीं आप लोगों को, और यहाँ पर जो है बेसिकली वह Parthian हुआ करता था और यहाँ पर जो है वह एरिया हुआ करता था, अपर यह पूरा पूरा जो zone है वह Seleucus के हाथ में था, बाद मे जो एंटियोकस है एंटियोकस ने इसको भी जीत लिया था और इस तरीके से पूरा का पूरा एरिया इसने अपने कबजे में ले लिया था ध्यान में रखिएगा ये एरिया नहीं है इसके कबजे में नहीं है ये इंडिपेंडेंट है इजिप्ट भी इंडिपेंडेंडेंट है ठीक है बाद में जो है यहां पर जो पार्थिया है दिस इस पार्थिया यहां पर और बैक्टरिया यहां पर इन दोनों जगहों पर विद्ध्रो होना शुरू हो गया था मतलब कि independent होने की जो बात है वो गूजनी शुरू हो गई थी यह कब हो रहा है यह हो रहा है अशोक जब धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है ठीक है आप देखिए यह बिसिकली वो तीन इलाके है वन इस दग्रीक एरिया सेटें बैक्टरिया और पार्थियन तुम ने तीन कॉलम आप लो यह जो यूरोपियन साइड है यूरोपियन साइड हो गया इटली साइड हो गया यहाँ पर भी अपनी खुद की एंपायर चल रही थी जिसका राजा था यूथी डेमस हम लोग देखेंगे आगे ठीक है तो यह इलाका भी याद रखिएगा दिस इस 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 आल्स इंपोर् देख सकते हैं आप एंटियोकस 3 एंटियोकस 2 के बाद एंटियोकस 3 आ जाता है उसका लड़का और यह जो अपने पिता जो की थोड़ा सा कम पोटेंशल वाला रहता यह और गड़बड रहता है मतलब गड़बड इंदसेंस की फिर भी ठीठा की रहता है अटैक वाटैक कर सकता है थोड़ा सा पावर जरूर रहता है इसके पास लेकिन थोड़ा ही पावर रहता है बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं रहता है बैटरिया में जो इंडिपेंडेंस आपने आपको घोशित किये रहते हैं वो डायोडोटस 1 के लीडर्शिप में किये रहते हैं अप इस छीनने की कोशिश में डायोडोटस टू आता है डायोडोटस बन का बेटा और यह कहता है कि पिता जी देखिए लड़ने वड़ने से कोई फायदा नहीं है जितना पाएं है उतने में ही केवल और केवल राज्य करिए तो इस वज़े से यह क्या करता है आर्षने का मतलब पार्षन से साथ में यह ट्रीटी कर लेता है कि भाईया तुम्हारा जितना है तुम अपने पास रखो हमारे पास जितना है वो हम अपने पास रखेंगे मतलब कि डायोडोटस एक तरीके से कह सकते हैं डिप्लोमेटिक तरीका अपनाया था और इस डिप्लोमेटिक तरीके स यह peace कायम करने की, peace establish करने की कोशिश करता है लेकिन Diodeos के उपर attack होता है किसका? Diodeos के उपर Antiochus 3 का attack होता है तो basically Antiochus अभी attack नहीं किये है This man is what? This man is Antiochus 3 ठीक है? Antiochus 3 यहाँ पर attack होता है पहले Utidemos का किसके उपर? Diodeos के उपर और यह attack करके basically diodotus को हरा देता और ultimately uthidemus बन जाता है bacteria का king तो यह capture कर लिया है uthidemus लेकिन फिर uthidemus और antiochus 3 है अब इन दोनों के बीच में war होगा तो इन दोनों के बीच में ultimately war होता है यह diodotus नहीं यह antiochus है this is antiochus 3 तो यह दोनों basically एक दूसरे से war लड़ते है war लड़ते है तो दोनों powerful है और powerful होने के कारण से कोई भी result नहीं निकलता है part of result क्या होता है एक बंदे को भेजता है antiochus की जाओ तुम जरा वाड़ता वाड़ता कर लो देख लो क्या होता है तो ultimately यह भेजा जाता है टेलियस को टेलियस जाते जरूर है लेकिन किवल हसी मजा करते रह जाते हैं और कुछ भी consequence पे नहीं निकलके आप आते हैं तो as part of result क्या होता है as part of result जो यूथी डेमस है ध्यान रखिएगा यूथी डेमस फिर भेजता है डेमेटरियस को तो यूथी डेमस एक्चुली जो ये है arrow है वो इस side में होना चाहिए डेमेटरियस को फिर भेजता है और ये वही डेमेटरियस है जो हम लोग अभी ध्यान दे रहे थे मैंने बोला था कि ध्यान में रखिएगा Youthi Demas का ये लड़का रहता है Youthi Demas का लड़का जिसका नाम रहता है Demetrius Demetrius जाता है और Antiochus 3 के साथ बातचीत करता है बातचीत करता है और अब सीधी सी बात है He's an actor, तो कुछ ना कुछ काम तो करेगा ही नहीं बिसिकली जाता है, बात करता है करता है शादी करके आता है किससे एंटियोकस के इंटियोकस थ्री के डॉटर रहती है उससे शादी करके आता है मतलब कि अब क्या हुआ कि जो यूथी डेमस है और जो एंटियोकस है इन दोनों के बीच में अच्छा खासा रिलेशन बन चुका है marital relation बन चुका है तो इन दोनों के बीच में जो war like conditions थी वो अब शान्त हो गई है वो peace हो गया है और दोनों एक दूसरे के family बन चुके है तो इस पार्थ में होता क्या है कि दोनों के दोनों अब जो है Demetrius basically अब इंडिया को invade करने के लिए आगे बढ़ता है जो राजस्थान, दिल्ली, पंजाब इस पूरे इलाके को अपने कबजे में कर लेता और इस तरीके से Northwest part of the India ये अब Greek के अंडर में चली जाती है और बाकी अब इंडिया में क्या चल रहा है इंडिया में अगर आप देखेंगे तो Northwest part चला गया है foreign invaders को जो हम लोगे ने पुराना map देखा था और जो Central India का part है और साथ ही साथ जो Eastern का part है वो कलिंग इंडिपेंडेंट है और बाकी के अरिया में शूंग डाइनस्टी आ गई है South में अगर आएंगे तो चेर, पांड ये सब हैं लेकिन अभी ये कभीले format में रह रह रहा है यहां पर कोई खास एक कैलीजे संगठित रूप में एक कैलीजे की जो है स्टेट की रूप में ये निकल करके नहीं आए है तो पुरा इंडिया का map clear हो गया है अब हम लोग जब आगे बढ़ते हैं पिको कल्चर में ही और डिमेटरियस के बाद जड़ा देखते हैं क्या कोई important ruler क्या कोई important raja आया है तो बिलकुल important raja एक आया है जिसका नाम रहता है menander तो he is a menander मिनेंडर के बारे में अगर बात कर लिया जाए तो देखिए menander one यह सोटर भी बोलते है he was also known as menander menander या फिर milind तो milind जो है इसका नाम दिया रहता है एक buddhist monk रहता है वो इसका नाम milind रहता है और इसी के नाम पर ये एक book लिखता है जिसका नाम रहता है milind पन्हो बात करेंगे और इस buddhist का नाम क्या है इस buddhist का नाम रहता है नागारजुन इसके बीचे एक story भी है सुन लिजे story क्या है एक पर होता क्या है कि milind और milind मतलब की menander और नागारजुन दोने एक दूसरे के साथ में वाद विवाद मतलब की debate करना शुरू कर देते है as part of the debate जो menander रहता है काफी ज़्यादा influenced हो जाता है नागारजुन से जिसके कारण से जो नागारजुन है वो again कैली जे की जो होता है बुद्धिस्ट जो religion है वो milind को follow करा देता है और menander जो है वो buddhist follower बन जाता है और इसके कारण से फिर जो नागारजुन है वो एक आगे जाकर एक story लिखता है एक book लिखता है जिसका नाम रहता है milind पन हो तो इस तरीके से menander जो है वो आयाते हैं अपने इस format में clear होगे है क्या चीज़ है अच्छा आगे बात कर लेते है menander के बारे में he was initially a king of bacteria his empire invaded by Kabul river valley in the west to the Ravi river in the east तो अगे दोनों के बीच में कह सकते है कि जो स्वात वैली आज की है जहां से अगेन कौन है स्वात वैली से स्वात वैली से है मलाला यूसुफ जई टिक है तो ये basically स्वात वैली से है तो स्वात वैली अगेन कहां पे है अरकोशिया या फिर इसी का नाम हम लोग एरिया बोल रहे थे तो अरकोशिया जो की बेसिकली अफगानिस्तान के एरिया में पढ़ता इस इलाके को ये रूल कर रहा था तो एकॉर्डिंग तो सम इंडियन सोर्स ही वेंट एस फॉर एस राजस्तान और बातली पुत्रा के भी बढ़ा था और बुद्धिजम कनवर्ट हो गया था और मैंने आप लोगों को पूरी स्टोरी भी बता दी कि किस तरीके से नागारजुन ने डिबेट के फॉर्मेट में मिनाइंडर को बुद्धिजम में कनवर्ट करा दिया था 130 BC में ये मर जाते हैं और उसके बास से इसका जो लड़का रहता है स्ट्राटो ये राजा बनता है मिलिंद पन्हों के बारे में अल्रडी मैंने बता दिया कि it is a dialogue between मिलिंद और बुद्धिस्ट सेज नागसेन अच अब इसके बार से थोड़ा सा हम लोग coins के बारे में बात कर लेते हैं जो इंडो ग्रीक कल्चर से related coins है काफी important है तो इसके बारे में देख लेते हैं कि coins जो है वो basically हिंदू कुष के region में काफी जाता सर्क्यूलेटेड थे not only in the हिंदू कुष region but also in the भराच this is भराच भराच क इंडस वैली के टाइम पे क्या नाम था इसका इसी का नाम था लोथल और यहां पर अगेन उस समय भी काफी busy port था आज की डेट में भी मतलब की ग्रीक टाइम पे भी यह काफी आदा busy port था जिसका नाम उस समय भराच था तो इस इस इलाके में भी काफी आदा इसके coins चलते इसके coin के बारें बात करें तो यह देखिए gold, silver, copper और nickel के coins होते थे इसमें Greek legions बने होते थे Greek legions मतलब इसके जो भी ruler है या फिर इसके जो deities है वो बने होते थे इसके लावा south of the hindu कुछ region में भी कुछ coins जो है वो circulate होते थे लेकिन यह coins जो है थोड़े अलग होते थे जैसे यह बने होते से silver और copper coins के mostly square shape में होते थे Indian weights standard were followed in making of these coins they had bilingual inscription और यह दो भाषा में जैसे एक Greek और दूसरा खरोष्टी जैसे दोनों एक सिक्के के दो पहलू one side one face दो फेस होते है न तो एक फेस पे Greek अक्षरों में लिखा होता था दूसरे में खरोष्टी अक्षरों में खरोष्टी script में लिखा होता था on the obverse of the coin royal patronage represented and on the rivers religious symbols यह सब बने होते थे clear हो गया यह देख सकते हैं इस तरीके की coin होते थी जहांपर जो है कभी dietis का कभी ruler का इस तरीके से नाम लिखा होता था square shape में भी आप देख सकते हैं this was the square shape हालाकि यह जो होता है generally सारे के सारे circular ही है तो यह basically हो चल रहा था तो यह जो coins है यह northern side of जो भी system है hindu kush वहाँ पर पाया गया है यह जो coins है ठीक है now की इंडो ग्रीक कैसे decline किया इंडो ग्रीक decline करने के लिए जो last ruler था वो strato 2 था और यह पंजाब के area में rule कर रहा था इसको rule के दौरान में बाकी सीथियन attack यानि शको का attack हो गया था it is believed that Greek people lived for several centuries more in India under the Indo-Pathians and cushions तो यह थी basically आज की discussion अगर आपको कोई doubt होता है तो आप इन channels को use करके अपने doubt को पुछ सकते हैं अगर next class में हम लोग जो देखेंगे वो देखेंगे आखिर में जो शकाज इस इंडो ग्रीक कल्चर को attack किये हैं आए हैं तो क्यों आए हैं और Parthians की क्या history रही है Parthians शक से पहले थे या बाद में थे और ऐसा क्या Parthians ने किया जिसके कारणे शे शको को कुछ अलग तरीका अपना ना पढ़ा तो यह सारी चीज़े हम लोग देखेंगे अपने next class में मिलते हैं नेक्स वीडियो में till then goodbye and thank you so much